वालिवुट के मिस्टर दवंग खान यानि सल्मान खान को लेकर आई है इस वक्त बेहद ही बड़ी ख़बर सामने दरसल सल्मान खान जिनों ने अपने नेबर पर लगाया था यहाँ पर के जहां पर उन्हों ने आपको दाई की शादी से जुड़ा भी राज जिया जहां पर सल्मान खान ने केस तर्च किया था अपने परडोसी के खिलाफ और कहा था कि उनकी सरीके की बाते करते हैं और ऐसे नों ने उन्हें सुनने में आया है कि उनके जो परडोसी है वो लगातार उन पर निशाना साथ रहे हैं तो ऐसे में सल्मान खान ने एक केस फ रालिया इंटर्वीव में सल्मान खान ने खुलासा किया और बताया कि वकीर प्रदीव करी ने जहां पर वकीर ने बताया कि केतन ने कहा है कि स्लमान खान जो की बींग अ फ्रन अफ धी गैंग है और साथ ही यह भी कहा कि सल्मान खान जिस रिलीजिन से रिश्टा लगते हैं यानि कि उनकी जो कास्ट है महमुदिन इससे पता चलता है कि वो किस तरीके के इंसान है, कई तरीके के ऐलिगेशन्स यहाँ पर सल्मान खान पर लगाए, जैसे कि यहाँ पर कहा कि यहाँ पर कई गंदे काम सल्मान खान करते हैं, जैसे कि ट्राइफिकिंग और साथ ही यह भी प्रॉपर प्रॉफ आप किसी पर भी ऐसे एलिगेशंस नहीं लगा सकते। इसे के साथ सलमान खानने कहा कि मेरी अब ब्रिंगिंगे कैसे परिवार में हुई हैं जहां पर मेरे पिता मुसलिम और मेरी माता हिंडू है। इसे के साथ उन्हें कहा कि यहां तक नौटा गुंडा चाप to make such allegations. This easiest thing now a day is to gather some people, get on social media and vent out all your anger. He added that he had no aspirations to join politics. जी हाँ. बता दे कि सल्मान खान जो की सुब्रबर्ब बांदरा में रहते हैं रुंकाखुद का फाम हाउस पन्वेल में हैं रुसी के परोसी ने इस तरीके के allegation सल्मान खान पर लगाए हैं जिसके चलते सल्मान खान ने उन पर case कर दिया और यहाँ पर आप इस case की सुन्राई चल रही है. बता दे कि केतन ककर जिनोंने एक यूटुब चैनल पर एक यूटूबर के साथ कई ऐसे कॉमेंट्स थिये सल्मान खान पर जिसकी सुन्राई के बाद सल्मान खान के भी होश उड़ गए थे. तो यह हैं पूरी खबर सल्मान खान को लेकर. नेक्स्ट्राइन लाइफ की रिपावू.